चार दिन पानी में उबाल कर पी लो, पूरी जिंदगी आपको सुगर रोग, कोलोस्टोल, पेट की रोग, मोटापा, गठिया रोग और दिल से जुड़ी बीमारियां कभी नहीं होंगी। दोस्तों आज की इस वड़ी में हम आपको एक ऐसी चमतकारिक चीज के सेवन की विदी के बारे में बताएंगे और इस नुस्खे को बना कर दिखाएंगे। पेट में गैस, एस्टिटी की समश्या होगी और नहीं आपके खून में गंदगी आएगी। बिल्कुल सवास्थ बना सकते हैं और इन हाजारों और लाखों रुपए की दवाईयां खाने से बचे रह सकते हैं। तो चली दोस्तो आपको बताते हैं कि ये चीज है क्या। दोस्तो ये चीज कुछ और नहीं बलकि आपकी रिसोई में मुझूद एक मसाला है। और उस मसाले का नाम है जीरा। दोस्तो जीरा बहुत अधिक चमतकारी है। और आपने भी आज की इस वीडियो को देखने से पहले इस जीरे के इतने चमतकारी का फाइदे ना तो कभी सुने होंगे और ना ही खुद जाने होंगे। दोस्तो ये जीरा बहुत अधिक चमतकारी है और आपके सरीर को हर त्रह के रोग से बचासकता है। बस आपको जानने की जुरूद है इसके सही परियोग की और सही योज की कि आपने इसका सही तरीके से परियोग करना कैसे है और इसका योज करना कैसे है। आपको कभी डाइरिया होगा, अपच होगी, पेट फूलने की समस्या होगी, पेट में गैस होगी, आपको ये बीमारिया कभी नहीं होगी. यदि आपको सर्दी जुखाम या भुखार की परिसानी है, तब भी ये नुसका एक चमतकारी ओस्ती की तरहें काम करता है, क्योंकि इसमें मौझूद एंटी इंफ्लमेंटरी और एंटी बैक्टरिल और एंटी फंगल गूं ठंड से बचाने में मदद करते हैं, साथ ही आपक आपके सरीर में खून की कमी को पूरा करेगा, और ना सिर्प आपके सरीर में खून की कमी को पूरा करेगा, बलकि आपके सरीर के खून को सुध भी करेगा, और दोस्तों यदि हमारे सरीर का खून पूरा है, और हमारे सरीर का खून सुध है, उसमें कोई गंदगी नहीं है, तो हम 1.500 त्रहें के रोगों से बचाते हैं यानि कि ये आपको इतने सारे रोगों से बचातेगा जोडों के दर्द की अचूक दवा है ये आपके हडियों को मजबूत बनाकर आपको जोडों के दर्द से बचाता है पेट के सभी रोगों का इलाज है diabetes वाले मरीजों के लिए तो एक चमतकारी है क्योंकि उनके सुगर के level को control करता है और उनको इस diabetes जैसी भेंकर बीमारी से बचाता है तो कितना चमतकारी है दोस्तों आपके cholesterol को सही करता है जिससे कि आपके सरीर में bad cholesterol नहीं बढ़ता और आपको कभी heart blockage नहीं होती और नहीं आपको heart attack आता है ये blood pressure को सही करने का काम भी करता है तो चले दोस्तों आपको बताते हैं कि आपने इसका प्रयोग करना कैसे है दोस्तों आपने करना कै है कि सबसे पहले एक गिलास पानी को लेकर आग पर उबलने के लिए रख देना है अब आपने इसमें आदा चमच जीरा डालना है जैसे कि ये हम डाल रहे हैं अब आपने इसको तब तक उबालना है जब तक ये एक गिलास आपने पानी लिया था और वो उबल उबल कर आदा गिलास ना रह जाए और जब यह पानी उबल उबल कर आदा गिलास रह जाए तब आपने इसको एक गिलास में डाल देना है और एक गिलास में डालने के बाद आपने इसमें डालना है एक चमच एपल साइडर विनेगर जैसे कि यह हम डाल रहे हैं अब आपने इसमें अपने टेस्ट के लिए आदा चमच डालना है सहद और दोस्तों आपका ये नुस्खा रेडी हैं आपके सरीर को बहुत त्रहेंके रोगों से बचाने के लिए आपके सरीर को बिलकुल सवस्थ बनाने के लिए तो दोस्तों आप इसका सेवन हर रोज सुबह खाली बेट करें और यदि आप ऐसा करेंगे तब आप देखेंगे कि आपका सरीर बहुत त्रहें के रोगों से बच जाएगा और आप हमेशा बिलकुल सवस्थ फील करेंगे निरोगी बने रहेंगे तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और सेर जुरूर कीचिए इसके साथ हमें आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजी और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का इकोन है उसको भी दबा दीजी ताकि आपको हमारी सबी आने वाले वीडियो की नोटिकेशन आते रहे धन्यवा दोस्तों